नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको CP Smart Classes में। दोस्तों, आप इस थंबनेल को देखकर थोड़ा सा चौंक गए होंगे क्योंकि यहाँ पे लिखा है केवल BEd से प्राथमिक शिक्षकों की होगी भर्ती। प्राइमरी और सेकेंडरी शिक्षक बनने में अब केवल BEd की डिग्री ही मान्य होगी। जहाँ एक तरफ BEd को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर किया जा रहा, वहीं अगर ऐसी न्यूज़ सुनने को मिलेगी केवल BEd से ही भर्ती होगी, यानी कि बीटीसी डीएलएड बाहर हो जाएगा, तो ये अजीबोगरीब न्यूज़ है अपने आप में। तो आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं इस वीडियो में। दोस्तों ये देखिए, बरेली से ये न्यूज़ आ रही है और यहाँ पे लिखा हुआ कि प्राइमरी और सेकेंडरी में शिक्षक बनने को अब केवल BEd, और इसमें आगे लिखा हुआ है कि देश में अगले एक साल के भीतर टीचर्स एजुकेशन की तस्वीर पूरी तरह से बदलने वाली है। अगले साल तक दो वर्षीय BEd कोर्स इतिहास की बात होगी। National council of teachers education NCTE अगले साल से चार वर्ष का BEd कोर्स लाने की कवायद में जुट गई है। इसको लेकर दिल्ली में कुछ दिन पहले एक महत्वपूर्ण मीटिंग भी हो चुकी है। इसमें शिक्षक बनने के लिए वन कोर्स का खाका खींचने की रणनीति बनी। सरकार की मंशा के तहत एनसीटीई प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों में शिक्षक बनने की योग्यता केवल BEd करने जा रही है। प्राइमरी में अब तक बीटीसी और सेकेंडरी में शिक्षक बनने के लिए BEd प्राथमिक योग्यता होता है। तो दोस्तों ये न्यूज़ कितनी पुरानी है इसके बारे में मैं ए, कुछ नहीं कह सकता क्योंकि इसके बारे में जानकारी नहीं है। ये किसी स्टूडेंट ने मुझे भेजा है कि सर इसके बारे में स्थिति स्पष्ट कीजिए। तो इसके बारे में हम केवल इतना ही कह सकते हैं कि ये जो है गवर्नमेंट के एजेंडा में था पहले कि केवल और केवल BEd से शिक्षक बने और चार वर्षीय BEd जो है शुरू होने जा रहा था हर जगह, और ये लागू किया जा सकता है एनसीटीईटी के द्वारा ये लागू करे किया जाएगा। और अगर सेंट्रल गवर्नमेंट इस पर काम करेगी, जो बीजेपी की गवर्नमेंट इसमें चल रही है, तो इसको लागू कर देना कोई बड़ी बात नहीं है और ये लागू किया भी जा सकता है। तो अगर ये लागू किया जाएगा तो BEd से ही केवल प्राथमिक और सेकेंडरी में शिक्षक बनेंगे और बीटीसी डीएलएड की डिग्री जो है बेकार हो जाएगी, उससे जो है प्राथमिक शिक्षक नहीं बन पाएंगे। और बीटीसी डीएलएड के साथ कोर्स भी बंद कर दिए जाएं क्योंकि फिर उस कोर्स के लिए कोई और नौकरी बचेगी ही नहीं। तो इसमें अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता है कि ये कब से लागू होगा, सरकार की प्राथमिकता में है कि नहीं है, लेकिन ये उनके प्लान में पहले था और अगर इस पे काम अभी भी चल रहा होगा तो ये लागू किया जा सकता है।
तो आपके क्या कमेंट हैं, ये इस वीडियो में डिस्कशन करना है इस मुद्दे पर कि आपकी जानकारी क्या है और आप इससे कितना सहमत है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और जिससे कि एक सभी लोगों के साथ एक जानकारी साझा हो सके। सभी छात्र इस पर कमेंट करेंगे। और इस वीडियो को बनाने का मतलब ही यही है कि, कि इस बात पे केवल चर्चा की जा सके कि क्या ये सही है या ये गलत है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।